दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे दोस्तों बहतरीन खुबियों से लैस आईफोन, आईपैड्स, एरपैड्स समेथ धेरो इलेक्ट्रिक प्रोड़क्स लॉंच करने वाली दुनिया के सबसे पॉपुलर और फेमस कंपनी एपल का नाम तो आपने सुना ही होगा लेकिन अब ये कंपनी बहुत ही जल्दी अपनी इलेक्ट्रिक कार लॉंच करने वाली है जी हाँ, कंपनी ने अधिगारिक तोर पर इसके बारे में भी कोई घोशना नहीं की है लेकिन खबरों से ऐसा पता चला है इक कंपनी शुरुवाती दोर में प्रमुख बैटरी निर्माता कंपनी CATL और BYD से बैटरी की आपूरती के लिए बात कर ले है आपको ये बता दे कि CATL दुनिया की सबसे बड़ी आटोमेटिव बैटरी निर्माता कंपनी है और BYD दुनिया की चौथे नंबर की सबसे बड़ी आटोमेटिव बैटरी निर्माता कंपनी है एपल लीथे मायन फासफेट बैटरी का उप्योग करने के पक्ष में है जो की उत्पादन करने में सस्ती है क्योंकि निकल कोबाल्ट के बजाए लोहे के उपयोग से ये बनी हुई है जबकी निकल और कोबाल्ट काफी महंगी दात है सुनने में ये भी आया है कि एपल अपने इस प्रोजेक्ट के लिए काफी सीरिस है और सन 2024 तक ये इलेक्टर कार मार्किट में आ जाएगी करने के भी बात पता चली है ताकि अने ड्राइवरों को यह सूचित किया जा सके कि सेल्फ ड्राइविंग सिस्टम क्या कर रहा है इसमें डिस्प्ले ब्रेकिंग के जानकारी कार की गती और अनसंदेशों को भी ग्राफिक के साथ साथ वीडियो के रूप में दिखाया अब यह आने वाले समय में ही पता चलेगा यह एपल की इलेक्टरिक कार, लुक्स, फीचर्स, पावर और बैटरी के मामले में क्या कुछ नया लेक कर आती है और अपने कम्प्टीटर्स को क्या नया चैलेंज देती है दोस्तों आपके साथ हमें भी इस कार का बिसबरी से इ अपने आप में बहुत जाना मना नाम है दोस्तों अगर आपको हमारे यूट्यूब चैनल पसंद आता है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्स्राइब करना ना भूलें थैंक यू